Welcome to my channel Literature And Life. दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल लिटरेचर और लाइफ पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जब तक हम लोगों की ऑनलाइन स्टडी चल रही है और ऑफलाइन क्लासेस पॉसिबल नहीं है कोविड नाइन्टीन के कारण, तो हमारी ऑनलाइन स्टडी हमारी कॉलेज की website में e-portal के ज़रिए कैसे होगी और कैसे आपकी जो अटेंडेंस है वहीं पे काउंट की जाएगी, बजाय इसके कि आप लोग किसी व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर अपनी अटेंडेंस दे। तो वहाँ पे आपकी जो अटेंडेंस है e-portal के ऊपर उसे हम लोग ऑथेंटिक मानेंगे, सही मानेंगे। उसके लिए आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, आप लोगों ने किसी भी वेब ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे मैंने गूगल को ओपन किया है, वहाँ पे आपने फिल करना है M R P D login. Click किया सर्च ऑप्शन के ऊपर, सबसे पहले आ जाएगा online dot G C Talwara dot A C dot in, ठीक है। वहाँ पे मैंने लॉगिन की, मेरे पास किसी बच्चे की आईडी है तो मैंने उसको फिल किया आईडी को। कॉलम, अ, पासवर्ड वाले सेक्शन में मैंने पासवर्ड को फिल किया। यहाँ पे कैप्चा फिल करना है हम लोगों ने, जो चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं नीचे उसी चीज़ को हम लोगों ने फिल करना है, three six nine eight to. इस प्रकार से जब हम लोग M R P D login, अ, साइट पे ऑनलाइन या फिर online dot G C dot Talwara dot A C dot in के ऊपर हम लोग लॉगिन करेंगे, इस प्रकार से हमारी लॉगिन आईडी आएगी। वहाँ पे आपने अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी या लॉगिन आईडी और पासवर्ड फिल करके, कैप्चा फिल करके लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करते ही जैसे यहाँ पे इस बच्चे की आईडी पूरी तरीके से ओपन हो चुकी है, हम लोगों ने रिकॉर्ड्स को आगे करते चले जाना है, ठीक है। और वहीं पे जब हम लोग लॉगिन करेंगे तो first, second, third, fourth option होगी आपकी e-learning की। e-learning के ऊपर हम लोगों ने क्लिक कर देना है। ठीक है, e-learning के ऊपर हम लोगों ने क्लिक कर देना है। e-learning के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे, आपके सामने आपने जो भी रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स रखे हैं उन सभी सब्जेक्ट्स की डिटेल खुल के आ जाएगी। जैसे इस बच्चे ने सब्जेक्ट रखा है, इंग्लिश कंपलसरी है, हिंदी इलेक्टिव है, हिस्ट्री है, history and culture of Punjab, physical education, ये सारे सब्जेक्ट की ऑप्शन खुल के आ जाएगी। और जिस सब्जेक्ट के आपके नोट्स टीचर ने इस पोर्टल पे डाले होंगे वहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि नोट्स आपके पोर्टल पे डले हुए हैं। जैसे यहाँ पे इंग्लिश पे शो कर रहा है वन है, आपने व्यू कंटेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। व्यू कंटेंट के ऊपर क्लिक करते ही आपको जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी वीडियो या जो भी और कोई मीडियम इस पोर्टल पे चढ़ा होगा वो खुल के आ जाएगा। जैसे यहाँ पे पीडीएफ है, आप यहाँ पे उस पीडीएफ के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने वो पीडीएफ ओपन हो जाएगा और वहाँ पे नीचे आपको डाउनलोड की ऑप्शन भी आएगी, जिसके ज़रिए आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके फ्यूचर यूज़ के लिए भी रख सकते हो। और इस प्रकार से जैसे जैसे आप अपने सब रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट्स के पोर्टल को ओपन करते चले जाओगे, वैसे वैसे ही आपकी उस सब्जेक्ट की अटेंडेंस जो है वो काउंट होती चली जाएगी। ठीक है, इस प्रकार से हम लोगों ने e-portal के ज़रिए अपने कॉलेज website के थ्रू आप लोगों ने स्टडी को करना है। तो ये था हम लोगों ने एक सेकेंड ईयर के स्टूडेंट की आईडी के थ्रू मैंने आपको ओपन करके दिखाया। अब कहीं किसी को कोई शक ना रहे, ठीक है, इसीलिए मैं फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स की एक आईडी से भी आपको यूज़ करके दिखा देता हूँ, सो that हम लोगों को किसी प्रकार की भी जो प्रॉब्लम है वो ना हो। ठीक है, इसके लिए मैंने यहाँ पे लॉग आउट की इस आईडी को, आईडी लॉग आउट हो गई। दूसरे बच्चे की आईडी ली, ठीक है, फिर से उसी साइट पे गए। और ये चीज़ केवल फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर नहीं, ये सभी क्लासेस ने इसी प्रकार से अपनी जो अटेंडेंस है, जितने दिन ऑनलाइन क्लासेस हैं, और यहीं पे आप लोगों को आपके मटेरियल प्रोवाइड किए जाएंगे। स्टडी रिलेटेड सारे मटेरियल्स जो हैं वो टीचर्स प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पे हम लोगों ने आईडी डाल दी, यहाँ पे हम लोगों ने पासवर्ड डाल दिया। पासवर्ड डालने के बाद फिर से कैप्चा 28463 और लॉगिन कर दिया। लॉगिन के ऊपर हम लोगों ने क्लिक कर दिया। ये बच्चे की आईडी जो है वो हमारे सामने ओपन हो चुकी है। फिर से हम लोगों ने e-learning के ऊपर क्लिक किया। वहाँ पे जिस सब्जेक्ट के ई कंटेंट जो है वो, जैसे यहाँ पे पोल साइंस और इंग्लिश का शो हो रहा है, हम लोग पोल साइंस का ई कंटेंट व्यू करते हैं। व्यू किया, उसके नीचे बताया भी गया है कि इस इस नोट्स के अंदर आपको क्या चीज़ प्रोवाइड की गई है। उसके बाद हम लोगों ने इस पीडीएफ को डाउनलोड करना है, देखना है, उसके ऊपर क्लिक किया, हमारे सामने पीडीएफ ओपन होके आ जाएगा। इसे हम लोग सेव भी कर सकते हैं, इसे हम लोग यहाँ से नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो ये था हम लोगों ने किस तरीके से e-portal के ज़रिए अपनी स्टडी को कंटिन्यू करना है और किस प्रकार से आपकी अटेंडेंस जो है वो टीचर्स काउंट करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो के नीचे लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं वो टाइम टू टाइम शो होती रहे। Thanks for watching the video. Don't forget to subscribe my channel, click on the bell icon to get the latest updates.